हेलो एवरीवन, तो आप लोगों को पता चल गया होगा कि cbse की तरफ से syllabus रिलीज कर दिया गया है। तो आप लोगों के लिए लेकर के आगे Maths का रिड्यूस syllabus class 10 2023-24 स्टूडेंट के लिए। देखो, इसको बनाने में रात भर का टाइम लगा है, बट आप लोगों के लिए कुछ भी कर सकते हैं। तो आप लोग भी थोड़ा सा इसको अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर जरूर कर देना। चलो इसको हम लोग समझ लेते हैं। सबसे पहले ये जो रिड्यूस syllabus है ये किन स्टूडेंट के लिए है? देखो, अभी मार्केट में दो टाइप का NCERT का बुक है, एक न्यू बुक और एक ओल्ड बुक। अब आपके पास अगर ओल्ड बुक है तो ये सारा चीजें रिड्यूस करना है, और अगर आपके पास न्यू बुक है तो फिर आपका रिड्यूस syllabus के अकॉर्डिंग ही न्यू बुक को बनाया गया है। अब आप बोलोगे सर हमें कैसे पता चलेगा कि मेरे पास न्यू NCERT है या ओल्ड? तो आप उस बुक के कंटेंट में, Maths के कंटेंट में देखो, अगर आपके बुक में 15 चैप्टर है तो समझ लो वो ओल्ड बुक है, और अगर आपके बुक में 14 चैप्टर हैं तो समझ लेना न्यू बुक है। और अगर न्यू बुक है तो ये सब कट करने का जरूरत नहीं है, ओल्ड बुक है तभी ये सब चीजें कट करना, ठीक है। चलो बात करते हैं कि कौन-कौन से ऐसे चैप्टर हैं जिसको कंप्लीट ही करना है, वो ओल्ड हो या न्यू बुक हो। तो ये सारे चैप्टर हैं जिसमें हर एक चीजें आपको करना ही है। Chapter 5, chapter 9, chapter 10, chapter 12, chapter 14, chapter 15, ये सारे चैप्टर से ओल्ड हो या न्यू बुक हो हर एक चीज करना है। क्लियर है? उसके बाद आगे हम लोग आते हैं और यहां पे कुछ कुछ चीजें रिड्यूस है, मींस डिलीटेड है, ठीक है, ओल्ड वाले बुक में। चैप्टर 11 आपका खत्म, टाटा बाय बाय, वो नहीं है, न्यू बुक में है ही नहीं, ओल्ड बुक में है तो इसको काट दो। नेक्स्ट है चैप्टर 13। चैप्टर 13 का एक टॉपिक है फ्रस्टम, तो वो लास्ट का टॉपिक है, ये फ्रस्टम नहीं आएगा आप लोगों का, बाकी चीजें आएगा। और एक्सरसाइज 13.4 भी नहीं आएगा। क्लियर है? वही फ्रस्टम वाला ही है वो, इसका एग्जाम्पल भी नहीं आएगा। चैप्टर 8 जो है इसमें से 8.3 विथ एग्जाम्पल नहीं आएगा, बाकी चीजें आएगा। क्लियर है? Chapter 7 area of triangle, section formula external वाला, दो फॉर्मूला होता है, एक एक्सटर्नल एक इंटरनल। एक्सटर्नल वाला नहीं आएगा, मींस एक्सरसाइज 7.3 विथ एग्जाम्पल नहीं आएगा, बाकी चीजें जो रिमेनिंग बचेगा वो आएगा। आगे आ जाओ, सारा चीजें समझ लो अच्छे से। <clears throat> चैप्टर 6, ये बड़ा इंटरेस्टिंग चैप्टर है, बट इसमें से ये पोर्शन आएगा, थ्योरम 1 से लेकर 6.1 से 6.5 तक आएगा, बाकी ये सब थ्योरम नहीं आएगा, जो कि पेज नंबर 141 से नीचे नहीं आएगा। उसके बाद अगर हम लोग एक्सरसाइज का बात करें तो एक्सरसाइज में 6.123 आएगा, बाकी ये 4 और 5 नहीं आएगा। आगे आ जाओ, यहां पे आपके पास है चैप्टर 4, ठीक है। चैप्टर 4 में देख लो क्या क्या आएगा, क्या क्या नहीं आएगा। तो चैप्टर 4 में एक्सरसाइज 4.1, 4.2 और 4.4 आएगा और 4.3 नहीं आएगा, जो कि कंप्लीटिंग स्क्वायर मेथड है, और एग्जाम्पल 7, 8, 9 भी नहीं आएगा। क्लियर है यहां तक? चलो आगे आ जाओ। और यहां पे बचा chapter 3, pair of linear equation in two variable, exercise 3.1, 2, 3, 4 आएगा और ये दो आपका नहीं आएगा, 3.5, 3.6 नहीं आएगा। चलो आगे देख लो। और आपके पास आ गया चैप्टर 2 पॉलिनोमियल, सबसे छोटा चैप्टर यही है, अभी बन गया है, अब पहले नहीं था। तो 2.1 और 2.2 आएगा, बाकी चीजें नहीं आएगा। समझ में आया? और अब आता है हम लोग का प्यारा चैप्टर 1। प्यारा क्यों? क्योंकि ये फर्स्ट में आता है। चैप्टर 1 है आपका रियल नंबर, इसमें एक्सरसाइज 1.1 नहीं आएगा। सबसे ज्यादा यही चीजें स्टूडेंट को परेशान करता था, जिसको cbse ने हटा दिया, बहुत अच्छा किया। 1.2, 1.3 आएगा और 1.4 भी नहीं आएगा विथ एग्जाम्पल। तो आई होप ये चीजें आप लोग समझ गए होंगे। अब एक चीज अगेन नोटिस कर लेना कि ये हम सारा चीजें ओल्ड बुक के लिए बनाए, ठीक है। अगर आप लोग चाहते हो कि सर न्यू NCERT बुक का पीडीएफ हमें प्रोवाइड कर दो, तो कमेंट करके जरूर बताना, हम आपको सारे सब्जेक्ट के सारे चैप्टर के पीडीएफ प्रोवाइड कर देंगे। तो जल्दी से फटाफट कमेंट करो। और हाँ, इसको बनाने में बहुत एफर्ट लगे हैं, बट आप लोगों के लिए कुछ भी करेंगे। तो आप लोग इसको थोड़ा सा अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर करके और कमेंट करके भी बताना, ठीक है। बाकी सब्जेक्ट का भी हम फटाफट से चीजें आपको देंगे। आई होप आप लोगों को समझ में आया होगा, बट कोई डाउट है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दो। हम मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में।